दोस्तों, आज की इस video में हम लोग सीखेंगे कि कैसे आप अपने Aadhar Card को आप अपने Bank Account से link कर सकते हैं। अगर आपके Aadhar Card आपके Bank Account से link नहीं है तो कैसे हम लोग चेक करेंगे कि हमारा यहाँ पर Aadhar Card हमारे Bank Account से link है या नहीं। अगर link है तो कौन से बैंक में हमारा Aadhar Card link है जिसके द्वारा डीबीटी यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट फंड का जो भी पेमेंट होगा उसी अकाउंट में आएगा, तो वो भी हम लोग चेक करेंगे आज की इस video में हम लोग। तो आइए आज की इस video में हम लोग डिटेल्स में देखते हैं कि कैसे आप अपने Aadhar Card को चेक करेंगे कि आपके Aadhar Card कौन से Bank Account में link है या नहीं। अगर link है तो कैसे चेक करेंगे और link नहीं है तो कैसे link करेंगे, वो भी इस video में हम लोग डिटेल्स में देखेंगे। लेकिन इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और video को लाइक करिएगा। आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं।
तो दोस्तों हम लोग सबसे पहले चेक करेंगे कि आपके Aadhar Card से कौन सा बैंक link है या नहीं। अगर link है तो कैसे हम लोग चेक करेंगे और link नहीं है तो कैसे हम लोग को अपने Aadhar Card से Bank Account को link करेंगे, आइए देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग को यहाँ पर आपको अपने मोबाइल के ब्राउजर में आ जाना है और ब्राउजर में आने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है यूडीआई। जैसे ही टाइप करके सर्च करते हैं यूडीआई तो फर्स्ट वेबसाइट जो कि देख पा रहे हैं इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आपको लैंग्वेज जो कि सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर जो कि नीचे इंस्टॉल करके आते हैं तो सबसे पहले तो आपको एक ऑप्शन जो कि देख पा रहे हैं आधार सर्विस का, तो इजीली यहाँ पर आपको आधार सर्विस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे इंस्टॉल करके आते हैं तो आपको जो कि एक ऑप्शन जो कि इजीली यहाँ पर दिखाया जा रहा है, जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर देख पा रहे हैं वेरीफाई आधार का नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन जो कि इजीली देख पा रहे हैं आधार लिंकिंग स्टेटस, साथ ही यहाँ पर आपको बैंक सेंडिंग स्टेटस का ऑप्शन दिखाया जा रहा है। इस पर आपको इजीली यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर आपको लॉगिन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना Aadhar card नंबर फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे में ये कैप्चा कोड दिए गए, ये captcha code same to same यहाँ पर आपको फिलअप करना है। तो चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले तो Aadhar card नंबर फिलअप कर लेते हैं। तो जो भी आपका Aadhar card नंबर होगा वो यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। और Aadhar card नंबर फिलअप करने के बाद फाइनली नीचे में यहाँ पर ये कैप्चा कोड दिया गया, इस कैप्चा कोड को यहाँ पर आपको same to same fill up कर देना है। Aadhar Card नंबर और कैप्चा कोड फिलअप करने के बाद सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। तो आपके Aadhar Card में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उसी नंबर पर OTP one time password send किया जाएगा। ओटीपी को यहाँ पर आपको फिलअप करना है। ईजिली यहाँ पर जो कि इसे कॉपी करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। और ओटीपी फिलअप करने के बाद लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। तो इजीली यहाँ पर जो कि आपके Aadhar Card से यहाँ पर आपका यहाँ पर इजीली आप लॉगिन हो गए हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर नीचे में देख पा रहे हैं आपको बैंक सेंडिंग स्टेटस का ऑप्शन आ रहा है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर आपको क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं ऊपर में हमारा यहाँ पर congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. तो हमारा यहाँ पर जो कि Aadhar Card का नंबर दिखाया जा रहा है, साथ ही यहाँ पर आपका बैंक का यहाँ पर स्टेटस दिखाया जा रहा है कि किस बैंक में Aadhar Card link है वो भी यहाँ पर इजीली दिखाया जा रहा है। साथ ही यहाँ पर आपको कब अपडेट हुआ है वो डेट भी यहाँ पर इजीली दिखाया जा रहा है और यहाँ पर बैंक स्टेटस सेंडिंग यहाँ पर आपको यहाँ पर एक्टिव लिखा गया, यानी कि हमारा यहाँ पर जो कि Aadhar card से Bank Account link है। साथ ही यहाँ पर आपका Aadhar card से जो भी Bank Account link रहेगा उसी में आपका यहाँ पर जो कि डीबीटी यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट फंड का पैसा यानी कि सरकार के द्वारा जो भी फंड आता है इसी बैंक में आएगा। तो कैसे हम लोग को यहाँ पर अगर आपका यहाँ पर जो कि एक्टिवेट नहीं है, आपको Bank Account ऐड नहीं है आपके Aadhar card से, तो कैसे हम लोग को अब ऐड करना सीखेंगे। सबसे पहले तो हम लोग चेक करना सीख लिए कि कैसे यहाँ पर हमारे Aadhar card में Bank Account link है या नहीं। अब यहाँ पर आपको सीखना है कि यहाँ पर जो कि कैसे अगर आपका एक्टिवेट नहीं होगा तो कैसे आपको Bank Account ऐड करना है ये भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल के यहाँ पर मैसेज बॉक्स में आ जाना है। तो हम यहाँ पर जो कि सबसे पहले तो SBI bank का Aadhar card नंबर यहाँ पर बैंक से link करना बता रहे हैं। आगे यहाँ पर आपको वो भी बताएंगे कि क्या आपका दूसरा बैंक है तो उसका क्या प्रोसेस है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मैसेज बॉक्स में आ जाना है। मैसेज बॉक्स में आने के बाद यहाँ पर जो कि देख पा रहे आपका यहाँ पर जो कि मैसेज में टाइप करना है, किसके पास मैसेज सेंड करना है वो आपको नंबर जो कि नोट करना है five six seven six seven six, इसी नंबर पर यहाँ पर जो कि मैसेज सेंड करना है। साथ ही यहाँ पर आपको उसी मोबाइल नंबर से सेंड करना है जो मोबाइल नंबर आपके Bank Account में यानी कि SBI bank account में link है, उसी नंबर से आपको सेंड करना है। साथ ही यहाँ पर आपको मैसेज में क्या लिखना है वो भी यहाँ पर आपको नोट करना है। तो मैसेज में आपको लिखना है यू आई डी, यहाँ पर आपको यू आई डी लिखते हैं तो उसके बाद आपको स्पेस देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना यहाँ पर बैंक का जो भी अकाउंट नंबर होगा तो यहाँ पर इजीली आपको Bank Account नंबर आपको टाइप कर देना है। तो आपको यहाँ पर ऊपर में मैसेज में लिखना है, मैसेज में सेंड करना है, यानी कि छप्पन छिहत्तर छिहत्तर पर मैसेज भेजना है और नीचे में यहाँ पर आपको मैसेज में लिखना है यू आई डी और उसके बाद अकाउंट नंबर लिख के आपको सेंड कर देना है। तो जैसे ही यहाँ पर आपको सेंड कीजिएगा तो हमारे यहाँ पर जो कि Bank Account से Aadhar card link है तो हम यहाँ पर सेंड नहीं करेंगे। आप यहाँ पर बैंक में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसी नंबर से आपको सेंड करना है। जैसे ही ये सेंड कीजिएगा तो आपको यहाँ पर आपको ट्वेंटी फोर आवर के अंदर आपके Aadhar card Bank Account से ईजिली एक्टिवेट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको दूसरे Bank Account के लिए हम आप इजीली यहाँ पर देख लेते हैं। तो अगर आपका यहाँ पर दूसरे Bank Account है तो इसके लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले तो आपको कस्टमर केयर से या फिर सबसे पहले तो यहाँ पर आपको नेट बैंकिंग से भी इजीली आप एसबीआई का भी नेट बैंकिंग यूज करके यहाँ पर आपको Aadhar card Bank Account से link कर सकते हैं। और दूसरे Bank Account का यहाँ पर जो कि तो सबसे पहले तो आपको अपने कस्टमर केयर से यहाँ पर बात कर लेना है कि उसका प्रोसेस क्या है। हम यहाँ पर जो कि इजीली काफ़ी लोग एसबीआई को यूज करते हैं तो हम यहाँ पर एसबीआई का प्रोसेस आपको बता दिए। आप नेट बैंकिंग से भी आप इजीली यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं यहाँ पर जो कि आप sbi account में Aadhar card को ऐड करने का कंप्लीट प्रोसेस आप समझ गए होंगे। उम्मीद करते हैं video से आपको नॉलेज मिला होगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, video को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक से, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।